ओम नमः सिद्धेभ्या। सभी को शुद्धात्म वंदन। Songadh Message में आज का मैसेज पूज्य श्री बहन सी बहन के 156 बोल के आधार से दिया गया है। तो आइए इसका हम अर्थ सम और भाव समझते हैं। बोल है, करना तो एक ही है, पर से तन्मयता तोड़ना। अनादि अभ्यास होने से जीव पर के साथ एकाकार हो जाता है। पूज्य गुरुदेव मार्ग तो स्पष्ट बता रहे हैं, अब जीव को स्वयं पुरुषार्थ करके आत्मा में से गुण प्रकट करना है। तो बहुत ही ये अच्छी प्रेरणादायक बोल है। इसमें माता जी क्या बताते हैं कि जो कार्य हमें करना है वो कौन सा कार्य करना है। संसार में हम तो बहुत सारे कार्य करते हैं, कोई डॉक्टर है, कोई इंजीनियर है, कोई गृहिणी है, तो बहुत सारे कार्य, तो यही कार्य है क्या? पढ़ना पढ़ना लिखना लिखाना ये कार्य नहीं है, ये सारे तो अकार्य है। लौकिक के कार्यों की यहाँ पर कोई वैल्यू नहीं है, कोई गिनती नहीं है। यहाँ कार्य अपनी आत्मा में जो मोक्ष का साधन करने हेतु है, जो संवर निर्जरा प्रकट करने के लिए जो कार्य है, जो सम्यक दर्शन प्राप्त करने के लिए जो पुरुषार्थ है, उसे कार्य कहा है, क्योंकि सत्पुरुषार्थ उसी को कहा। तो वो पूरे वो कार्य कैसे होगा? तो पर से तन्मयता तोड़ना। अब पर से यानी कौन पर? तो पर में स्त्री पुत्रादिक सब कुछ ले लिया, मेरी आत्मा को छोड़कर सब कुछ पर है। जो ये मेरा शरीर है ये भी पर है। तो इनसे क्या करना है? तन्मयता तोड़ना है। तन्मयता का मतलब जो उसमें हमने एकत्व मान के रखा है ना, एकत्व ममत्व माना है, तो उस एकत्व ममत्व बुद्धि को तोड़ना है, उसको छोड़ना नहीं है। यहाँ छोड़ने से मतलब नहीं कि हमने किसी को सबको छोड़ना छोड़ना अलग अलग कर दिया। यहाँ पर हमें अपने ज्ञान में उनके प्रति जो आसक्ति का भाव है, जो एकत्व का भाव है, उससे आपको ज्ञान में ही उसको हटाना है। बाहर में किसी को पता नहीं चलेगा कि आपने क्या हटाया, क्या तोड़ा, क्या जोड़ा, लेकिन आपको ज्ञान में ही ग्रहण है और ज्ञान में ही त्याग है, क्योंकि हमारी आत्मा वो कैसी है? त्यागोपादान शून्यत्व शक्ति से युक्त है। तो इसीलिए यहाँ पे हमें सिर्फ ज्ञान में उसके प्रति तन्मयता को तोड़ने की बात चल रही है। अभी तक हम ये क्यों नहीं करें कर पाए? क्योंकि अनादि का अभ्यास होने से, अनादि काल से हमने यही कार्य किया है, पर में एकाकार हो गए हैं। तो इस कारण हमें क्या हुआ, हमारा जो मार्ग है वो स्पष्ट नहीं मिला। अभी परम उपकारी हमारे महाभाग्य से गुरुदेव श्री हमें मिले, जिन्होंने हमें स्पष्ट मार्ग बताया, लेकिन फिर भी पुरुषार्थ तो हमें ही करना है, तभी हमारे आत्मिक गुण प्रकट होंगे। अब भोजन की थाली तो बनाकर ला दी है, लेकिन उसे उठाकर मुंह में डाल के चबाना तो हमें स्वयं ही है ना, तभी हमारी हमारा कार्य की सिद्धि होगी। तो इसी तरीके से हमें सिर्फ पर से एकत्व ममत्व को तोड़कर अपने आत्मिक गुण को प्रकट करना है, ये इस बोल का सार है।
अब देखते हैं आज की रत्न कणिका में क्या आया है। मुमुक्षु ने प्रश्न किया है कि जो टिका हुआ है उसके रुचि के प्रकार में क्षति है या रुचि की मात्रा में क्षति है। तो उस पर से बहन श्री बहन ने जवाब दिया है, अपना अपना अपने को समझ लेना प्रकार में क्षति या खामी है या मात्रा में, उसे अपना हृदय समझ लेता है कि मैं चैतन्य रूप हूँ, वह एक ही मुझे चाहिए, तथापि मैं बहिर्मुख होता हूँ, वह मेरी रुचि के प्रकार में कमी है। पूज्य गुरुदेव श्री स्पष्ट मार्ग बताते हैं और जिसने सच्चा मुमुक्षु होकर श्रवण किया हो उसकी रुचि में खामी रहे सो ये कैसे शक्य है। परंतु अपनी रुचि की मात्रा में, दृढ़ता में ऐसी अनेक प्रकार की कमी है, इसीलिए बाह्य में टिका रहता है। यानी इस आ, का अर्थ यह निकला कि हम जो है हमारी रुचि में कमी है, क्योंकि सत्य तत्व को हम ग्रहण नहीं कर पा रहे हैं और क्या बाहर में अटक रहे हैं, क्योंकि हमने पर द्रव्य में जो हमने एकत्व ममत्व करके रखा है वही हमें सच्चा लगता है। हम ये हमारा ये जो बोलते हैं ना, हमारा मन, हमारा ज्ञान ये मानने को ही तैयार नहीं होता है कि मैं जो हूँ जीव तत्व वो इस शरीर से भिन्न है। जिस दिन हमें ये एहसास हो जाएगा कि मैं यानी मैं जीव हूँ और ये शरीर है, ये अजीव है, ये पड़ोसी की तरह है, तो हम अपने आप ही हमारा भेद ज्ञान हो जाएगा और जो ये हमारी रुचि है वो टिकी रहेगी। तो इस प्रकार से जो रुचि को एकाग्र करने की यहाँ पे बात करी है कि अपने आत्म तत्व पर रुचि जगे। अभी हमारी रुचि कहाँ पर है? बाहर के पदार्थों में, सब कुछ जान लेना, सबको पहचान लेना, सबसे मिलना, बात करना। अगर स्वाध्याय भी करना है तो ये पढ़ो, वो पढ़ो, यहाँ जाओ, वहाँ जाओ, शिविर में जाओ, यात्रा करो। तो हमारी रुचि ऐसी अभी बाहर में भटक रही है। तो ये जो रुचि बाहर में है उसको अंतर में लाना है। पूज्य गुरुदेव श्री का एक बोल भी है कि समस्त द्वादशांग का सार एकमात्र बहिर्मुख दृष्टि को अंतर्मुख करना है। तो इसी प्रकार हम भी अपनी जो बहिर्मुख दृष्टि को अंतर्मुख करें और ऊपर दिए कुछ जो प्रश्न हैं उनका आप आंसर खोजने की क्रिया प्रयास करें, थोड़ा चिंतन करें अपना, और जितना हो सके उतना दृष्टि को, उपयोग को अपने अंदर में प्रतिष्ठित करने का प्रयास करें। इसी शुद्ध भावना के साथ आप सभी को जय।